हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारी इस वीडियो पे। आज हम इस वीडियो में Yamaha PSR i500 जो मॉडल है उसका हम फंक्शंस देखेंगे कि इसमें क्या क्या फंक्शन है जो आपके लिए यूज़फुल हो सकते हैं। ठीक है, उसको हम एक एक करके देखेंगे, तो ये वीडियो आप आखिरी तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए, सबसे पहले अगर आप पियानो टोन प्ले करते हैं ज़्यादा तो पियानो पे ला लीजिए सबसे पहले। अब इसका ना एक एक करके फंक्शन देखते हैं। ठीक है, लेफ्ट के साइड यहाँ पे जाते हैं। लेफ्ट पे यहाँ पे आप देखिए एक जो है डेमो का ऑप्शन है, ठीक है, वो टोन्स के डेमो है। यहाँ नॉब दिया गया है, नॉब असाइन, और यहाँ दो नॉब दिए गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पे उस नॉब से क्या क्या होगा वो यहाँ पे आपको लाइव कंट्रोल में लिखे हुए हैं। ठीक है, ये जो यहाँ पे है ये इस नॉब के लिए है, फर्स्ट नॉब के लिए, और ये जो सेकंड वाला है ये सेकंड नॉब के लिए। ठीक है, तो अगर आप सस्टेन वगैरह यूज़ नहीं करते, आप एक एक करके यहाँ देख सकते हैं। इसको हम लोग मतलब सेट कैसे करते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी जो इसका काम है वो आप एक एक करके देख सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे नॉब दिया गया है। ठीक है, यहाँ 1 2 3 4 5 6 करके नंबरिंग दी हुई है। तो ये नॉब से जो है ना नंबर चेंज होता है। यहाँ पे मैं इसको प्रेस करूँगा तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये देखिए नॉब असाइन करके लिखा हुआ है। वहाँ पे देखिए दबाया तो 2 हो गया, 3 हो गया, 4 5 6, इस तरीके से ना ये चेंज होते हैं। ठीक है, अब मैं इसको इस पियानो वाले टोन में मुझे थोड़ा सा सस्टेन करना है, मतलब थोड़ा सा सस्टेन होना चाहिए आवाज़, उसके लिए मैं रिलीज़ को बढ़ाऊंगा। रिलीज़ मतलब यहाँ पे इसको हम जाते कैसे, सेट कैसे करते हैं, देखिए ये रिलीज़ है कितने नंबर पे है, इस छठवें नंबर के सेकंड नॉब पे है। ठीक है, तो ये नॉब असाइन से मैं ना इसको 6 में लाऊंगा, 1 2 3 4 5 6। 6 में जाने के बाद ये वाला जो है ये वाला काम करेगा रिलीज़। अब मैं इसको अगर बढ़ाऊंगा तो देखिए पियानो का टोन जो है वो थोड़ा सा सस्टेन करेगा, है ना। देखिए, तो इस तरीके से ये नॉब वाला जो है यूज़ होता है। अब थोड़ा सा ऊपर आ जाते हैं हम, यहाँ पे क्या क्या फंक्शन दिए गए हैं देखिए। यहाँ पे क्विक सैम्पलिंग, लेसन, ट्रांसपोज और मेलोडी सप्रेसर। यहाँ पे आपका सबसे ज़्यादा काम का है ट्रांसपोज करना। ट्रांसपोज मतलब क्या होता है, देखिए अभी हम यहाँ पे ये वाले नोट को प्रेस करते हैं तो ये क्या है, सी वाला नोट है। ठीक है, सी। अब क्या होता है, मुझे ये वाला सी वाला जो आवाज़ है, सी से हम लोग जो प्रेस कर रहे हैं वो आवाज़ निकल रहे हैं, वहाँ पे डी का आवाज़ निकलना चाहिए, इस वाले नोट का आवाज़ यहाँ निकलना चाहिए। तो कितने नोट हमको ट्रांसपोज करना पड़ेगा, ट्रांसपोज मतलब चेंज करना पड़ेगा 1 और 2। तो 2 नोट हम लोग इसको ट्रांसपोज कर देंगे तो ये जो डी का आवाज़ है ना वो यहाँ हो जाएगा और पूरे ऑक्टो का आवाज़ जो एक एक नोट शिफ्ट हो जाएगा। अब देखिए ये कैसे करते हैं, यहाँ पे हम ट्रांसपोज को क्लिक करेंगे, और यहाँ पे आ गया ट्रांसपोज का 0 0, यहाँ पे -12 और +12 होता है क्योंकि स्केल 12 होते हैं, नोट्स 12 होते हैं। अब मैं यहाँ पे +2 करता हूँ तो देखिए ये जो है ना वो डी का आवाज़ है। 0 करते हैं, ये डी का आवाज़ था, देखिए ये डी है ना, ये डी में ऐसा आवाज़ आ रहा है। अब ये 0 है ना, ये ओरिजिनल आवाज़ है, इसको हम +2 कर देते हैं तो ये जो सी प्ले करेंगे वहाँ पे डी का आवाज़ आएगा। देखिए तो आपको जितने नोट भी ट्रांसपोज करना है वो कर सकते हैं। ये यूज़ कब होता है, अगर आप सपोज कोई सॉन्ग है उसको आप एफ मेजर स्केल से बस प्ले करते हैं, सपोज पहला नशा, ठीक है, उसको आप एफ मेजर स्केल से प्ले करते हैं, और अगर आप लाइव प्रोग्राम पे गए हैं वो उसको जी मेजर से प्ले करते हैं, तो आपको जी मेजर से प्रैक्टिस तो नहीं है ना, आपको तो एफ मेजर से प्रैक्टिस है, तो उसको एक एक नोट शिफ्ट कर दीजिए। जी का जो साउंड है ना वो एफ में ला लीजिए, आप वहीं से प्ले करेंगे एफ मेजर से, जहाँ से आपका प्रैक्टिस है, और साउंड जो है जी मेजर का निकलेगा, ठीक है, ऐसा होता है। तो ये जो है यहाँ से कर सकते हैं। रिकॉर्डिंग वाला फंक्शन है, बहुत ईजी है, रिकॉर्ड आप कर सकते हैं, ठीक है। रिकॉर्डिंग वाला मैं इस वीडियो में नहीं बता रहा हूँ, उसको कुछ दूसरे वीडियो में देखेंगे। हम जो आपके लिए बहुत ही जो इम्पोर्टेंट है कीबोर्ड प्ले करने के लिए, जो हम यूज़ करते हैं ज़्यादा, उसके लिए प्ले बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ लिखा हुआ है Metronome. Metronome का सबसे बड़ा यूज़ है, आप अगर टाइमिंग अपना सुधारना चाहते हैं कीबोर्ड में, ठीक है, तो उसके लिए Metronome के साथ रिदम के साथ प्ले करिए, बीट के साथ, है ना, तो ठीक होगा। यहाँ पे देखिए Metronome, ये 1 2 3 4, यहाँ पे काउंटिंग हो रहा है, देखिए राइट साइड में 1 2 3 4, 1 2 3 4। ये 4 बार क्यों काउंटिंग हो रहा है, क्योंकि इसका टाइम सिग्नेचर है वो 4/4 का है। मैंने इस चैनल पे एक एक चीज़ आपको बेसिक में समझाया हुआ है, आप सब्सक्राइब कर लीजिए और अच्छे से देखिए। और आप हमारा कोर्स लेते हैं तो बहुत ही डिटेल्स में हर एक फंक्शंस के बारे में आपको पता चलेगा कि किसका क्या यूज़ करते हैं सीखने के टाइम। तो ये 4/4 का Metronome है, इसलिए 4 बार साउंड कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे लिखे नीचे क्या लिखा है देखिए, टाइम सिग्नेचर। टाइम सिग्नेचर इस बटन को हम लोग अगर क्लिक करके रखे हुए होते हैं तो यहाँ पे राइट साइड में देखिए टाइम सिग्नेचर आ गया, यह 4 लिखा है। अगर इसको 3 कर देते हैं हम यहाँ से, ठीक है, इससे हम 3 कर देते हैं तो 1 2 3 1 2 3, देखिए 3 का हो गया, पहले 4 का था, 1 2 3 4 चल रहा था, अब 3 का हो गया वो, ठीक है। ये टाइम सिग्नेचर होता है क्योंकि गाने जो है ना 4/4 3/4 इसी टाइम सिग्नेचर में कंपोज हुए होते हैं, ठीक है। तो इसको ऐसे चेंज करते हैं। और फिर है टेम्पो। टेम्पो मतलब म्यूज़िक में जो स्पीड है उसको हम टेम्पो बोलते हैं। अगर ये Metronome का आवाज़ देखिए, टेम्पो वाला अगर बटन आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको उसका टेम्पो दिखेगा 92 बीट्स पर मिनट, ठीक है, BPM होता है इसका टेम्पो। तो अगर इसको हम बढ़ा देते हैं यहाँ से, तो बढ़ाने से ये स्पीड हो जाएगा, ठीक है, तो ये होता है टेम्पो। ठीक है, यहाँ पे हो गया मेट्रोनोम और टेम्पो। अब यहाँ पे देखिए सबसे इम्पॉर्टेंट वॉइस कंट्रोल, ये तो है वॉल्यूम का नॉब, ठीक है, ये तो बहुत ईजी है। इसके बाद लिखा है Split. देखिए अब ये Split का ऑप्शन है। Split मतलब क्या होता है, हम अभी पियानो के टोन पे है और पूरा कीबोर्ड में सभी जो 61 कीज है उसमें पियानो का साउंड है। ठीक है, आप देख सकते हैं। अब मुझे Split करना है, मतलब इस कीबोर्ड को दो भागों में डिवाइड करना है। यहाँ जो इतने हैं कॉर्ड्स वाला पार्ट है उसमें दूसरा टोन चाहिए मुझे, और राइट हैंड पे जो मैं प्ले करूँगा उसमें दूसरा टोन चाहिए। ठीक है, तो उसके लिए Split का ऑप्शन होता है। देखिए मैंने इस Split वाले इसको प्रेस किया, यहाँ पे Split को प्रेस करके रखना है। ठीक है, Split को प्रेस करके रखोगे तो यहाँ पे आ जाएगा एस वॉइस, एस मतलब स्ट्रिंग वॉइस। तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड पे जिस भी टोन को आपको रखना है वो आप सेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे स्ट्रिंग यूज़ कर रहा हूँ। ठीक है, स्ट्रिंग 1 1 10 में 1 1 10। ठीक है, यहाँ पे स्ट्रिंग आ गया। अब यहाँ पे एक बार क्लिक करना है, पहले दबा के रखे थे इस बटन को तो इसके फंक्शन ओपन किए। एक बार इसको आप दबा के रखोगे तो यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा। तो देखिए लेफ्ट हैंड पे क्या आ रहा है, स्ट्रिंग का टोन, और राइट हैंड पे पियानो। ठीक है, ये डिवाइड हो जाता है ऐसा। इसमें बहुत सारे फंक्शन है। कैटेगरी में ये आप नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे एस वॉल्यूम है। एस वॉल्यूम मतलब Split का जो वॉल्यूम है वो कितना रखना है। अभी 35 है, बढ़ाएंगे तो बढ़ जाएगा, ठीक है, कम करेंगे तो कम हो जाएगा। तो इसको आपको गाने के हिसाब से रखना होता है। फिर है Split ऑक्टेव। ऑक्टेव क्या होता है, 3 octave, middle octave, lower octave, higher octave. ये आप पढ़े होंगे, नहीं पढ़े तो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। ठीक है, इसके वीडियो मैंने बनाए हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए अभी फर्स्ट ऑक्टो में है। फर्स्ट ऑक्टो मतलब ये हायर ऑक्टो होता है, 1 0 1 और 0 1 और -1 ऐसा हम लोग लेते हैं। इसमें अगर हम लोग सेट करते हैं तो 1 में है मतलब हायर ऑक्टो का यहाँ पे साउंड आ रहा है। ठीक है, इसको हम लोग 0 में करते हैं तो ये मिडिल ऑक्टो का आवाज़ आएगा, मोटा हो जाएगा आवाज़। -1 करते हैं तो देखिए बहुत मोटा आ रहा है। ठीक है, तो इसको हम लोग प्लस में करते हैं, ये 0, ये हायर ऑक्टो का आवाज़, और आगे करेंगे तो और पतला हो जाएगा। ठीक है, तो ये होता है Split ऑक्टो। ठीक है, उसके बाद जो रिवर्ब वगैरह है इसमें आप सेट कर सकते हैं Split के लिए। ये हो गया Split. एक बार क्लिक करोगे तो एक्टिवेट होगा, इसको प्रेस करके रखे रहोगे तो इसका फंक्शन जो है ओपन होगा। ठीक है, ये होता है Split. हमने ऑफ कर दिया। ठीक है, अब जो है यहाँ पे लिखा है ड्यूअल। ड्यूअल का मतलब है आप दो टोन एक साथ सेट कर सकते हैं इसमें। जैसे अभी पियानो का टोन प्ले हो रहा है, ठीक है, इसमें पियानो में मुझे स्ट्रिंग चाहिए पियानो के साथ साथ। ड्यूअल को मैं क्लिक करूंगा तो एक्टिवेट हो जाएगा, और ड्यूअल को क्लिक करके रखूंगा तो सेम फंक्शन ओपन हो जाएगा, डी वॉइस। यहाँ पे स्ट्रिंग है, डी वॉइस, ठीक है। अब देखिए स्ट्रिंग का आवाज़ आ रहा है इस पर। इसका भी आप कैटेगरी चेंज करके इसके वॉइस चेंज कर सकते हैं। देखो स्ट्रिंग का आपको डी वॉल्यूम मतलब ड्यूअल का वॉल्यूम, ठीक है, 127 रखा हूँ, बहुत ज़्यादा आएगा स्ट्रिंग का साउंड, है ना, तो अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं इसको, ठीक है। इस तरीके से ना ये यूज़ करते हैं। सेम आगे जाओगे तो इसका ऑक्टो भी आ जाएगा, हम इसका आवाज़ को पतला कर सकते हैं 1। अब देखिए 0 में करेंगे तो डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही इसका भी रिवर्ब वगैरह आप सेट कर सकते हैं, कोरस, रिवर्ब, अटैक, रिलीज, सब चीज़ सेट कर सकते हैं इसका, ठीक है। ये हो गया ड्यूअल। तो ये जो है इंपॉर्टेंट फंक्शंस है। अब एक चीज़ और, ठीक है, रजिस्ट्रेशन मेमोरी यहाँ पे दिया हुआ है। रजिस्ट्रेशन मेमोरी मतलब आप तुरंत तुरंत जो है टोन चेंज कर सकते हैं। लाइव शो में आप प्ले कर रहे हैं या जहाँ भी प्ले कर रहे हैं, 4 यहाँ पे रजिस्ट्रेशन मेमोरी है। और बैंक वाला जो बटन है ये वाला, इसको आप क्लिक करेंगे तो स्क्रीन पे आपको इसके बैंक भी यहाँ पे दिखाई देंगे। देखिए ये देखिए, इसको क्लिक करेंगे, second bank, third bank, fourth bank, fifth, six, 7 और 8, 8 बैंक्स है और हर एक बैंक का 4 जो है रजिस्ट्रेशन मेमोरी है, ठीक है। तो 8 × 4 करेंगे 32 होता है। 32 जो है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन मेमोरी आप टोन सेट कर सकते हैं। इसको करना कैसे है अब देखिए, मैं यहाँ पे पियानो का टोन लगा लिया, ठीक है। इसमें आपको जो भी सेट करना है, जो भी आपको ड्यूअल लगाना है, स्प्लिट लगाना है, आप वो लगा लीजिए। मैंने यहाँ पे ड्यूअल कर दिया, ड्यूअल में स्ट्रिंग सेट कर दिया, ठीक है, 1 1 10, ठीक है, ये ड्यूअल। अब मुझे इसे बैंक 1 के, ये बैंक 1 के फर्स्ट नंबर में सेव करना है, है तो ये कैसे होता है, आप ये बैंक को क्लिक करिए और ये फर्स्ट नंबर में करना है तो इसको प्रेस किए किए यहाँ फर्स्ट नंबर को क्लिक करिए, तो वहाँ क्या लिखा है MEM OK, तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे ये सेव हो गया। अब मुझे चाहिए सिर्फ मुझे स्ट्रिंग चाहिए, ठीक है, 1 1 0, और यहाँ पे मुझे स्प्लिट चाहिए, ठीक है, ये दोनों टोन चाहिए मुझे सेकंड नंबर पे, तो क्या करूँगा, बैंक फर्स्ट में बैंक को प्रेस किए किए 2 नंबर को प्रेस करूँगा, तो यहाँ पे क्या हो गया, स्ट्रिंग से हो गया। अब मुझे चाहिए हारमोनियम, हारमोनियम में भी चाहिए मुझे स्प्लिट। अब इसे मुझे थर्ड नंबर में सेव करना है, तो क्या करूँगा, फर्स्ट बैंक फर्स्ट और बैंक इसको क्लिक किए किए थर्ड नंबर। तो ये ऐसा आप टोन सेट कर सकते हैं। अब देखिए इसको मैं मिनिमाइज करता हूँ। देखिए फर्स्ट नंबर में क्लिक करूँगा, क्या आएगा, पियानो। देखिए अब मुझे चेंज करना है, 2 नंबर स्ट्रिंग करना है। अब मुझे हारमोनियम लगाना है, 3 नंबर को क्लिक करूँगा। ठीक है ना, इस तरीके से जो है आप टोन सेट कर सकते हैं इसमें। तो ये जो है मेन फंक्शंस है इसके, ठीक है, आप इसे यूज़ कर सकते हो, बहुत ही अच्छा है। Okay, thank you.